Very very good evening to all of you dear student. लगातार स्टूडेंट्स के जो पेड स्टूडेंट है उनकी क्वारी के साथ साथ में यूट्यूब पे भी बहुत सारी क्वारीज आ रही हैं कि सर अब एग्जाम्स को लगभग लगभग डेढ़ से दो महीने का समय रह गया है और हम कैलकुलेट करें तो लगभग लगभग पचास दिन आपके एग्जाम्स को रह गए हैं। इस बीच में फेस्टिवल भी है, नवरात्रे हैं, लेकिन नवरात्रों में आपका एक दो दिन हो सकता है कि वो पढ़ाई में डिस्टर्बेंस आ जाए। दिवाली है, तो ये कुछ फेस्टिवल हैं जिसकी वजह से आपका एक दो दिन आप उसमें से और आप अपना माइनस कर दीजिए। तो लगभग लगभग आपके पास में 50 डेज के आसपास का टाइम आपके पास में बचा हुआ है। अब इस 50 डेज में बिजनेस स्टैट्स को किस तरीके से हमें प्रिपेयर करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं कि वो अब स्टार्ट कर रहे हैं और बिजनेस स्टैट्स जो है बिजनेस मैथ्स से भी बड़ा सिलेबस है। अगर मैं बिजनेस स्टैट्स को देखूं तो जेके ठकराल की बुक है जिसको मैं फॉलो कर रहा हूं, जिस कंटेंट को मैं पढ़ा रहा हूं आपको। तो बिजनेस स्टैट्स के अंदर ये आपका पास में ये आपका सिलेबस है बिजनेस स्टैट्स का, देख रहे हैं कितना बड़ा सिलेबस है। अब 50 दिन के अंदर आप इस सिलेबस को कैसे कवर करेंगे, क्योंकि आपके पास में सिर्फ एक सब्जेक्ट तो है नहीं बिजनेस मैथ्स, जो कि आप पूरा पूरा टाइम लगाकर इसको कवर कर लेंगे। आप पे और भी सब्जेक्ट्स हैं, सबको टाइम देना है। तो ये इतना बड़ा सिलेबस कवर किस तरीके से करें? जनरली मैं ऐसा मान के चलता हूं कि आप एक दिन में आज पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं तो फाइव टू सिक्स आवर आप एक दिन में आप दे सकते हैं मैक्सिमम। और उसमें अगर हर सब्जेक्ट पे शेयर करें तो आप एक सब्जेक्ट के अंदर आप ज़्यादा ज़्यादा एक दिन के अंदर एक से डेढ़ घंटा का समय आप दे सकते हो, बाकी सब्जेक्ट्स भी हैं। तो इसी हिसाब से मैंने आपका फिफ्टी डेज स्टडी प्लान बनाया है कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, आपका सिलेबस क्या है और आपको अपना रिवीजन कैसे करना है और आपको कहाँ से आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। अगर आप पे समय है और ज़्यादा सेटिंग लगा सकते हैं तो बेस्ट है कि आप जो है जेके ठकराल की बुक आप इसको फॉलो करें। लेकिन आपका समय कम है, लेकिन आप सोच रहे हैं कि हम कम कंटेंट में फुल स्कोर कर ले, तो वो भी मैं आज आपको उपाय बताऊंगा वो कैसे पॉसिबल है। देखिए बच्चे, सबसे पहले मैं बात करता हूं आपके सिलेबस की। सिलेबस आपके सामने स्क्रीन पर है कि सिलेबस आपका एक्चुअल में देखिएगा, आपके पास सबसे पहले स्टैट्स का मीनिंग आ जाता है, फंक्शन आ जाता है और इंपॉर्टेंस आ जाता है। सबसे पहला टॉपिक ये है जिसको ऑलरेडी मैंने आज की क्लासेस में रिकॉर्ड कर, आ, कर लिया, फोल्डर में वो आपके आ जाएगा। फर्स्ट टॉपिक आपका ये रहा, ये डन कर दिया मैंने आज। उसके बाद frequency distribution done, graphical presentation of data, इसके अंदर आपके पास में स्टैट्स में basically introduction of continuous series है, इंक्लूसिव एक्सक्लूसिव उसको और ग्राफ में कैसे रिप्रेजेंट हम करते हैं डेटा को, हिस्टोग्राम, तो ये वो टॉपिक है आपका। स्टैटिकल एवरेज में आपका मीन मीडियन मोड आता है जो कि हमारा कवर हो चुका है और इसके रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी हमने कर लिए। मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन ये रहता है, बड़ा छोटा टॉपिक है। कोरिलेशन टॉपिक को हमने कवर कर लिया, इससे रिलेटेड प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स को कवर कर लिया है, हमने इंडेक्स नंबर को पूरी तरीके से कवर कर लिया है। अब हम जो है इंडेक्स नंबर कवर करने के बाद अब हमारा टॉपिक जो है रिग्रेशन पे है, इसको हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये टॉपिक हो गए हैं, बाकी टॉपिक आपके छोटे रहते हैं। ये टॉपिक हम रिग्रेशन को करने के बाद हो सकता है कि हम टाइम सीरीज करें, उसके बाद फिर आप इस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, ये टॉपिक होगा, या तो इस टॉपिक के बाद हम, अ, टाइम सीरीज स्टार्ट करेंगे। तो ज़्यादा हमारे पास में ऑलमोस्ट हमने अपने सिलेबस को कवर कर लिया है, कुछ टॉपिक रहते हैं आगे चल करके मैं आपकी रेगुलर क्लासेस लगा करके भी इस टॉपिक को आपके एग्जाम से लगभग लगभग, अ, एक महीने पहले इस चीज़ को मैं वाइंड अप करने के कगार पर हूँ। मेरा पूरा प्लान ये है। अब सवाल यह है कि इसको इतने सारे सिलेबस जो कवर हो चुका है या फिर जो अब होने वाला है उसको हम किस प्रकार से कवर करें, जो नए बच्चे हैं, जो नए बच्चे हमारे साथ में जुड़े हैं। तो डियर स्टूडेंट, इसका एक ही तरीका है कि सबसे पहले मेरा रिग्रेशन का टॉपिक स्टार्ट होगा और उसके बाद एक दो क्लासेस के बाद ही फिर एक फ्रेश यूनिट स्टार्ट हो जाएगा टाइम सीरीज। तो ये सभी बच्चों के लिए नया है, तो आप सबसे पहले लाइव क्लासेस से मुझसे जुड़ करके आप आगे का जो आपके पास में सिलेबस रहता है 25 से 30%, उस सिलेबस को आप आगे चल करके आप मेरे साथ में कवर कर सकते हैं लाइव क्लासेस में सेशन में जुड़ करके। अब जो हो चुका है उसको किस तरीके से कवर करें और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कहां से करें। सबसे पहले आपके पास में टोटल लेक्चर अगर आप बताएं पूरे कोर्सेज के, तो टोटल लेक्चर हमारे पास में 85 लेक्चर के आसपास डिलीवर होगा टोटल लेक्चर। इससे ज्यादा भी डिलीवर होगा अगर इसमें हम 10 ईयर कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो। तो लगभग लगभग आप मान के चलिए कि हमारे पास में अगर 90 लेक्चर भी डिलीवर हो जाता है, 90 के आसपास या 100 लेक्चर, तो आपके पास में 50 डेज है, तो 50 दिन है आपके पास में। और आप इस चीज को मान लीजिए 1.7, it means कि आपको दो लेक्चर के अराउंड आपको देखना पड़ेगा। दो लेक्चर आपको अगर एक दिन में अगर आप देखते हैं तो दो लेक्चर, एक लेक्चर आपका 40 मिनट्स के आसपास का रहेगा। दो लेक्चर अगर आप देखते हैं तो 80 मिनट, तो आपके पास में एक घंटा 20 मिनट का दो लेक्चर हो गया। और आप अगर 1.25 की स्पीड से देखते हैं या 1.5 की स्पीड से देखते हैं, इजिली इतने में आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहां पर आपके पास में लगभग लगभग आपके पास में दिन में आपको कितना घंटा देना पड़ा स्टैट्स में, 1 आवर आपको इन अ डे आपको कंट्रीब्यूट करना पड़ा। 1 आवर में आप इजिली 2 लेक्चर को आप अटेंड कर सकते हैं। तो आप एक दिन में एक घंटा आज से अगर स्टैट्स के लिए निकाल देंगे तो आपका फिर भी 100% सिलेबस कवर हो जाएगा 50 दिन के अंदर, अगले 50 दिन के अंदर, एग्जाम से समय से पहले ही। तो इतना ज्यादा पैनिक जो आप लोगों में क्रिएट हो रहा है कि सर बिजनेस स्टैट्स को कैसे कवर करें और समय कम बच गया है, इतना बड़ा सिलेबस कैसे कवर करें, कितने घंटे हमें पढ़ने पड़ेंगे, उन सब का मैं एक ही सॉल्यूशन बता रहा हूं कि मात्र एक घंटा आप आज से दे दीजिए। अगर आप इसमें भी देरी करेंगे तो अब आपके टाइमिंग जो है वो बढ़ने लग जाएगा और बाकी सब्जेक्ट्स भी है तो आगे जाकर के पैनिक रहेगा ही रहेगा। हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जरूर रहता है जो कि मैं मार्क भी करवाऊंगा, स्टार भी लगवाऊंगा वीडियो पे कि एग्जाम्स में यहाँ से टॉपिक आएगा ही आएगा। लेकिन फिर भी आपको वो चीजें एक तरीके से अगर आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट टॉपिक पर ही जाओगे, उसको पढ़ोगे तो बहुत सारी चीजें आपके लिए रट्टा लगेंगे, क्योंकि आपको पीछे से लिंक आपको नहीं है, तो फिर पिछली क्लास को देखना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं ऐसा लास्ट के 5 डेज में या 10 डेज में आप ये नहीं सोच सकते कि कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ के पेपर में चले जाएंगे। कोई थ्योरी सब्जेक्ट है नहीं है, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। तो इसलिए आपको कहीं ना कहीं घूम फिर करके फिर पूरे सिलेबस को कवर करना पड़ेगा, जो कि लास्ट के 10 डेज या 20 डेज के अंदर या 30 डेज के अंदर पॉसिबल नहीं है कि आप पूरे सिलेबस को कवर कर पाए, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है।
स्टडी प्लान तो मैं थर्टी डेज का भी लेकर के आऊँगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, बट जब आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने बैठेंगे तब भी आपको पिछले कुछ लेक्चर्स को आपको देखना ही पड़ेगा, तभी उस इंपॉर्टेंट टॉपिक के कॉन्सेप्ट्स को और उसके फॉर्मूले को आप समझ पाएंगे, exam में आप उसको अप्लाई कर पाएंगे। फॉर्मूला रटने के बाद भी आप exam में क्वेश्चन आपके सामने होगा, फॉर्मूला भी दिमाग में होगा, लेकिन आप अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि आप पहचान ही नहीं पाएंगे इसमें फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करना है। इसलिए पूरा सिलेबस कवर करना बहुत जरूरी है जिससे आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड हो पाए। तो यहां पर आप देखेंगे कि वन आवर में टू लेक्चर आप इजीली अटेंड कर सकते हैं। 1.25 की स्पीड से आप देखिए, 40 मिनट्स का लेक्चर है और इस तरीके से 50 दिन के अंदर आपका पूरा का पूरा 85 लेक्चर्स आपके जो है इजीली आप यहां पर कवर अपना कर लेंगे। अब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कहां से करें? लेक्चर अटेंड कर लेंगे तो क्या सर ये इनफ है? सबसे पहले मैं अपने लेक्चर में 100% कंप्लीट कोर्स करवा रहा हूं, उसमें मैं कुछ छोड़ के या कुछ इंपॉर्टेंट नहीं पढ़ा रहा हूं। कंप्लीट कोर्स में से मैं कुछ क्वेश्चन जो ज्यादा बार रिपीट हुआ उसके ऊपर मैं मार्क भी कर दूंगा। अब आपके पास समय कम बचा हुआ है, लेकिन फिर भी आप चाहते हैं कि कम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के बाद हम फुल स्कोर को कवर करें। 50 डेज में कम से कम क्वेश्चंस करना पड़े, कम से कम पढ़ना पड़े और हम फुल स्कोर को कवर कर लें, यह भी पॉसिबल है क्योंकि आपके पास में एक घंटा आप डेली बस बिजनेस स्टैट्स के लिए आप निकाल दीजिए, दो लेक्चर आप इजीली अटेंड कर लेंगे वन टू फाइव की स्पीड से, 85 का पूरा का पूरा 85 लेक्चर का पूरा कोर्स कवर हो जाएगा। लेकिन जैसे ही आप एक टॉपिक कवर करते हैं, for example mean median mode आपने कवर करा, तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस कहां से करेंगे? तो शिवदास का टेन ईयर है, मार्केट में अवेलेबल हो चुका है, आप प्लीज इसको बाय कर लें, इसके बिना बात नहीं बनेगी। ये आप इससे क्वेश्चंस को कर लेंगे, अपने पेपर आपका अटेम्प्ट हो जाएगा। दो चीज करनी है, जो मैंने पढ़ाया है उन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से करना है, जो क्वेश्चन मैंने बोर्ड पे करवाए, जिसकी पीडीएफ मैंने अवेलेबल करवाया हुआ है, क्योंकि आपको जो भी मैं पढ़ा रहा हूं ऐसे नहीं क्लासेस कहीं कहीं पे पड़ी हुई है, आपके फोल्डर में चैप्टर वाइज नाम से सीरियल नंबर से आपके वीडियोस हैं। उसके बाद हर वीडियोस में जो मैं पढ़ा रहा हूं, जो लिखवा रहा हूं, उसकी पीडीएफ भी है। तो आपके पास में ना तो पीडीएफ की प्रॉब्लम है, ना तो आपके पास में वीडियो की प्रॉब्लम है, ना तो आपके पास में सीक्वेंस की प्रॉब्लम है, ना तो किसी प्रकार कोई कंफ्यूजन है। तो उस पीडीएफ को सबसे पहले आप प्रायोरिटी लेवल पे करें। उसके बाद आपने मीन कर लिया, लेक्चर देख लिया, उसकी पीडीएफ कर लिया। अब आप शिवदास का टेन ईयर आप उठाएं और इसमें से आप मीन का टॉपिक उठाएं और मीन के टॉपिक से मैं जो भी आपके पास में आठ दस सवाल हैं, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मीन का अगर आप टॉपिक देखें 22 पेज पे आपका, हाँ जी, मीन का अगर आप टॉपिक देखते हैं तो मीन के टॉपिक में आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं यहाँ से, और ये क्वेश्चन आपके स्टार्ट होंगे प्रैक्टिकल। 41 क्वेश्चन है, 41 क्वेश्चंस कर लो बस ये। उसके बाद क्या करो आप, आप टेन ईयर में जाइए, पीछे टेन ईयर में सबसे पीछे जाइए, मीन का कर लिया।
अब 2021 का पेपर आपके पास में है, जैसे फॉर एग्जांपल 2021 का पेपर आपके पास है नवंबर दिसंबर का, तो यहाँ पर आपके पास में जो मीन का क्वेश्चन है इसमें वो सिर्फ वही क्वेश्चन करो। फिर आप इससे पीछे वाले पेपर में जाएं, 2020 का पेपर है, जो इसमें मीन का क्वेश्चन है, मीन मीडियन मोड का जो क्वेश्चन है, जो टॉपिक करा आपने, उस क्वेश्चन को करो। इस तरीके से पिछले 5 साल के पेपर के आप क्वेश्चन को कर लो। ये मैं आपको जो है रामबाण दे रहा हूं, इससे बाहर कुछ भी नहीं होगा पेपर में, और कम से कम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के बाद भी आप अपना 100% स्कोर को सिक्योर कर सकते हो। तो इस तरीके से करें, पहले फ्रंट से चैप्टर को कवर कर लें, फिर बैक साइड से पिछले 5 साल क्वेश्चन कर लें। पेपर में बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन आ जाएगा, डिजिट चेंज हो जाएगा, बट कुछ भी आपके लिए नया नहीं रहने वाला एग्जाम्स के अंदर। और स्टैट्स में तो बच्चे फुल स्कोर होता ही है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यही एक सब्जेक्ट है जो कि आपके परसेंटेज को इंप्रूव करेगा। तो मैंने बता दिया आपको किस तरीके से टॉपिक कवर करना है। जो जो टॉपिक पढ़वा दूं मैं उसको मेरे पीडीएफ से, वीडियो से अच्छे से कवर कर करके 10 ईयर से कैसे पढ़ना है उस बारे में मैं बात आपको कर चुका हूं। क्लियर है? जो भी बच्चे नए हैं, कुछ बच्चे यूट्यूब पे हैं, लगातार पूछ रहे हैं सर वीडियो कहाँ है, लेक्चर कहाँ है, वीडियो थोड़ी छोटी आ रही है क्योंकि जो हमारे पास में कंटेंट जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं बहुत सारा काम है, अकाउंट्स का है, लॉ का है, इकोनॉमिक्स का है, बिजनेस मैथ्स का है, स्टैट्स का है। तो इसलिए फिर भी हमने आपके लिए वो गुंजाइश रख दी है यहाँ पर कि कम से कम में आप लोग जो हैं आ पाए। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जो है जाइए और वहां पर आपके पास में कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा, वो टीम आप उनको आप मैसेज करिए, वो आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर देंगे, कोर्स से रिलेटेड कोई और भी क्वारी होगी। पहली चीज। दूसरी बात, आप अपने जो है एप्लीकेशन भी अगर आप इंस्टॉल करते हैं तो वहां पर भी आपको कॉल बैक आ जाएगा, तो वहां से भी आपको जो भी क्वारी है आप उसको अपने पूरी आप कर सकते हैं। डेमो क्लासेस तो आप यूट्यूब पे देख भी रहे हैं, और वो बच्चे जो कि ऑलरेडी पेड के अंदर है, तो बच्चे अब आप लोगों का मैं फिर इस तरीके से मैं एक टेस्ट की डेट शीट आपके लिए लेकर आ रहा हूं। आप जो है मेजरमेंट ऑफ सेंटर टेंडेंसी के टॉपिक को कवर कर लीजिए। इसकी टेस्ट की डेट सभी के मैं यूनिट वाइज वो मैं रखूंगा, आप अपने आप को उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर कर लें टेस्ट के अकॉर्डिंग, तो आपका ऑटोमेटिक पूरा का पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? तो अब आप लोगों को सिलेबस कवर करना है तो यूट्यूब पे आप लोगों को कोशिश कर रहा हूं जितना कर सकता हूं मैं कर ही रहा हूं, लेकिन आ, पेड में जो चीज हो चुकी है वो ये रही। रेगुलर क्लासेस करके कोर्स को मैं जल्दी से इसको फिनिश करने के कगार पर मैं हूं। तो बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल था, क्लियर है बच्चे? तो आप सभी के मन में पेड में बहुत सारे नए बच्चे आए हैं, हजारों की संख्या में बच्चे जुड़ते हैं, बहुत सारे बच्चे डेली बेसिस पे नए होते हैं और लगातार क्वारी पूरे दिन में इतने इस चीज को लेकर के मैसेज आ रहे थे कि जिन बच्चों के डाउट्स है मैं वो डाउट्स भी बच्चों को नहीं ले पा रहा था। तो अब आपको मेरा पर्सनल नंबर पेड वाले बच्चों के पास में है, जो भी डाउट है, जो भी कॉल का टाइमिंग आप मुझे कॉल कर सकते हैं। शाम को कभी भी कॉल करें आप, तो आप 8 से लेकर के आप 8:30 के बीच में आप कभी भी कॉल करेंगे, आपकी कॉल का मैं रिस्पॉन्स करूंगा। दूसरी बात यह है कि आपके पास में मेरा व्हाट्सअप नंबर भी रहेगा, अगर आप मुझे व्हाट्सअप पे कोई मैसेज छोड़ते हैं तो मैं फ्री होकर के उसके आपके जो है डाउट्स के रिप्लाई करूंगा। ये मैं और आपके बीच में डायरेक्ट रिलेशन होगा, इस बीच में कोई जो है टीम मेंबर नहीं होगा।
और हाँ, कोर्स से रिलेटेड क्वारी करनी है, कोर्स को कैसे लेना है, उन सबसे रिलेटेड आपके पास में वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी कॉन्टैक्ट नंबर है, एप्लीकेशन इंस्टॉल करो, वहां से भी डायरेक्ट आपके पास में कॉल आ जाएगा। तो आज की क्लासेस में मैंने स्ट्रेटेजी डिस्कस करी है, उम्मीद करता हूं कि आपको ये स्ट्रेटेजी समझ में आई होगी। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आकर के आप प्लीज अपना कमेंट करें। बच्चे अब बुक मैं बता रहा हूं कि अब आप इसको फॉलो करें, बस 50 डेज रह गए हमारे पास में, और बुक से जो क्वेश्चन है ना ऑलरेडी मैंने करवा दिए हैं इसके अंदर, ठीक है, तो आप इसको फॉलो कीजिए। और इस पर टाइम है तो जेके ठकराल बुक को फॉलो कर लीजिए, जो ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं, टाइम है तो अपना जेके ठकराल की बुक कर लीजिए। अब बुक कितने का है बच्चे, इसका तो मैं कोई आइडिया लगा नहीं सकता, हर आ, जो स्टेशनरी की शॉप पे अपना उनका अलग अलग प्राइस रहता है, तो आपको वही बता पाएंगे। ठीक है बच्चे, thank you, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस में रिग्रेशन के बिल्कुल नए टॉपिक और फ्रेश टॉपिक के साथ में। Thank you, thank you so much.